करीब पास साल बाद पाकिस्तान ने मध्यप्रदेश की खंडवा चुले के पुनासा तहसील अंतरगत ग्राम इंतरवडी निवासी युवक राजु पिंडारे को भारत को सौप दिया है राजु को पाकिस्तान पुलिस ने डेरा गाजुई खान इलाके से ग्रफ्तार किया था वही राजु अब वापस भारत लोटाया है पाकिस्तान दौरा युवक को राजस्तान के रास्ते भारत को सौप गया है देखें इसे पर हमारी एकास रिपूर्ट पांस साल बाद राजु वापस भारत लोटाया है तो उसकी मा बसंता बाई उससे मिलने के लिए बेताब नजर आ रही है बसंता बाई का कहना है कि पांस साल से राजु की तलाश में पूरा घर परिशान था वहीं अब भारत सरकार की कारण उनका बेटा उन्हें मिल गया है हमारे घर तक पोचा दे बहुत बहुत धन्यवात हम देते हैं जहां भी किसी ने बोला हमाँ पर हमने फाइलें दी हैं पर हमको पता कुछ नहीं मिला और अचानक राजु की चुट्टी हो गई कि बेचेन हो गए थे पर अब आखे देखने के लिए बहुत तरस रही हैं किस तरह सुआगत करें साब वो तो देखके खुशी के मारे कैसे क्या सुआगत करें उस सुथ यसा लगता है कि जूम जाएं उसके उपर जिला प्रिशाशन की टीम खंडवा के इंदा बड़ी में रहने वाले राजु को लेने पंजाब रवाना हो रही है A.S.I. और दो कॉंस्टेवल के साथ स्वास्त कर्मियों की टीम बनाए गई है जिसकी जानकारी अपर कलेक्टर श्वंकरलाल सिंगाडे ने दी पाकिस्तान जो इंदावडी का राजु पिता लच्मन चला गया था उसको पाकिस्तान के दोवारा जो है रिलीज कर दिया गया है चोदा दो को और वहां से हमको इंडियन रेट क्रास सोसाइटी जिला हमरत सर से ये इनफरमिशन मिली है कि उनको प्राप्त करना है इसलिए हमने चार सदसी एक दल बनाए जिसमें एक मेडिकल का करमचारी भी है एक सास की करमचारी और दो पूलीस के जवान है जो वारंट के साथ उनको प्राप्त करने के लिए रवाना हो रहे है आपको बता दे राजू का पूरा परिवार इंधा बड़ी में ही रहता है उसके परिवार में माता पिता और एक विकलांग भाई शामिल है जुनके घर में एक बार फिर खुशियां बरसने वाली है क्योंकि उनका खोया हुआ बेटा अब उनके बीच होगा व्यूरर रिपोर्ट म्पी न्यूस खंडवा